सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप जो है कनेक्टेड जो वाईफाई होता है उसका पासवर्ड कैसे पता कर सकते हैं। सपोज़ कर लीजिए आपके घर में वाईफाई लगा हुआ है, जैसा मेरे घर में लगा हुआ है, और यहाँ पर मेरे भाई के मोबाइल में पहले ही या मेरे आ, मम्मी पापा के मोबाइल में कनेक्टेड है और उन्होंने पासवर्ड वगैरह चेंज कर दिया था, बट आपको जो है आ, भूल गए हैं कि पासवर्ड क्या है, या फिर आपके घर वाले ही भूल चुके हैं कि उन्होंने पासवर्ड क्या रखा था और आपका मोबाइल पहले कनेक्टेड था बट आपने फॉरगेट कर दिया, अब उसको पासवर्ड आपको याद नहीं आ रहा है, आपके किसी फैमिली मेम्बर ने उसको कनेक्ट करके रखा हुआ है पहले से ही, तो उसका पासवर्ड कैसे जानेंगे आप खुद के वाईफाई का, तो वो जान लीजिए। मैं आपको बता देता हूँ, कनेक्टेड वाईफाई है और आपके पास वो मोबाइल भी है जिसमें वो कनेक्ट है, तो उसका वाईफाई का पासवर्ड पता करने के लिए सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहले तो आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आप वाईफाई में आइए और यहाँ पर आप जिस भी वाईफाई से कनेक्टेड हैं उस पर एक बार टैप कर दीजिए। टैप करने के बाद आपके सामने ये निकल कर आ जाएगा बारकोड। अब आपको करना क्या है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। जैसे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे देन उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपके मोबाइल में यहाँ पर स्कैनर आपके मोबाइल में देखने को मिल जाता है। स्कैनर एप्लीकेशन जो होती है सभी मोबाइल्स के अंदर आपको देखने को मिल जाती है और यहाँ भी मेरे को स्कैनर एप्लीकेशन देखने को मिल रही है, देख सकते हैं यहाँ पर। अब आपको करना क्या है, स्कैनर को ओपन करना है। यहाँ पर मैंने इस पर टैप किया। टैप करने के बाद अब यहाँ पर क्या हुआ, अपना गैलरी है, नीचे गैलरी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो स्क्रीनशॉट था यहाँ पर उसको सिलेक्ट कर लीजिए। देख सकते हैं मैंने सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर जो मेरा पासवर्ड है मुझे यहाँ पर शो हो जाएगा। वो कैसे देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा वो अमित फोर जी करके मेरा वाईफाई था। अब यहाँ पर पासवर्ड के सामने आपको एक बार टैप करना है। जैसे आप टैप करेंगे आपके सामने पासवर्ड निकल कर आ जाएगा। आप जो है खुद का पासवर्ड पता कर सकते हैं अगर आप भूल चुके हैं तो, ठीक है गाइज़। या फिर आप कनेक्ट आपके किसी फैमिली मेम्बर का जो मोबाइल पहले से ही कनेक्टेड है और आप फॉरगेट कर दिया आपने गलती से, तो भी आप पता कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप जो है अपने कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड पता कर सकते हैं गाइज़, ठीक है। तो गाइज़ बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.